हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल स्टडी आई इस पीसियस में और आज हम इस वीडियो में लेके आए आपके लिए बहुत ही इंपोटेंट सीरीज देख लीजे सभी प्रतियोगी और दोस्तों सभी प्रतियोगी परिक्षाओं के लिए समान रूप से उप्य आपको फिर इसके आगे कुछी भी चीज में प्रॉब्लम नहीं आने वाली है बस यह करना है और टेस्स लगानी है ठीक है तो यह आपकी सार संग्रे हैं ठीक है मैक्सिमम कोशन यहीं से पूछे जाती है हर बार 70 प्लस कोशन सिधर से ही आ रहे हैं अगर आप कोई भी पेप बिल्कुल खतम हो जाएगी ठीक है और यह जो बुक है वो मैं बता देती हूं आपको क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है मैं बता रहे हूं क्योंकि यह आपकी है महेश कुमार बर्नवाल जी की बुक और बिल्कुल 100% sure shot अगर आप खिलना चाहते हैं आपको चाहिए कि आप मह साके में रिजल्ट चाहते हैं तो बने रही हमारे साथ वीडियो में और यह सीरीज हम लोग पूरी कराएंगे 10-10 पेजिस करके हम कवर कराते जाएंगे ठीक है तो पॉलिटी आपका पहले हम लोग जो है इसके अंदर उठाएंगे और उसमें पूरे questions करते चले जाएंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा टैस सीरीज भी में लेकिया होंगी बस आपको एक ही काम करना है कि आपको हमारे साथ पढ़ना है ठीक है चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब जब आप करें तो वहाँ पे एक बैल आइकन होता है उसे क्लिक कर लीजेगा दोस्तों उससे क्या होगा नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा डेली वीडियो आएंगी डेली आपको पढ़ना है ठीक है गिवप नहीं करना है ओके और इसके साथ में आपको यह वीडिव जो है न रेट करती है और आती नहीं नहीं है तो सब ही लोगों बाती है तो एंग आपसे दरखास रहेगी हम इसतंवाल करके जितना हो सकते आपके लिए अच्छा वीडियो मना है है आ कि देखिये सबसे पहले से लुए हाँ हम देख लिए बाटी ये राज व पड़ते जाना है ठीक है हमारे साथ देखिए रेगुलेटिंग एक्ट 1773 1773 द्वारा सर्वोच न्याले की स्थापना कहां की गई थी ठीक है तो यह आपका पहला कोशन हो जाएगा कलकत्ता में 1774 में भारतियों को भारत के प्रशासन में भाग लेने का अधिकार किस अधिनि करने की ठीक है शक्ति किस अधिनियम के द्वारा प्राप्त हुई तो वो प्राप्त हुई थी भारतिये परिशाद अधिनियम 1892 के द्वारा ठीक है और इसके अलावा केंद्रिये विधान मंडल सर्व प्रथम किस अधिनियम द्वारा दूई सदनिये यानि की बाइकेमरल बनाया गया था 1919 के यानी 1949 के भारत शासन अधिनियम द्वारा भारत के राश्पति को अध्यादेश यानी आर्डिनेंगेंन्स निर्गत करने की शक्ति मूल तह किसा अधिनियम अधिनियम से प्रेरित यह व मत रहए Cham pleasant अधिनियम 1935 से भारत का सम्वेधानिक विकास तो ये आपका भारत का सम्वेधानिक विकास इस इंडिया कंपनी के अंतरगत और बिटिश क्राउन के अंतरगत ठीक है इस तरीके से इस इंडिया कंपनी के अंतरगत ये चला अथारे सो त्रेपन फिर आया आपका बिटिश क्राउन भारत परिशद अधिनियम अथारसो अथावन भारत परिशद अधिनियम अथारसो एकसट भारत परिशद अधिनियम अथारसो इकसट भारत परिशद अधिनियम अथारसो ब्यानवे 1892 भारत परिशद अधिनियम 1909 और भारत शाषद अधिनियम 1909 ठीक है भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा द्वैद शासन विवस्था लागू की गई थी बिटिश भारत में किस अधिनियम में संगीय शासन का प्रावधान था भारत शासन अधिनियम 1935 ठीक है किस अधिनियम में संगिये देखिए संगिये शासन का प्रावधान था भारत शासन अधिनियम 1935 में और द्वैत शासन भी कब आया भारत शासन अधिनियम 1935 ठीक है भारत शासन अधिनियम 1935 में जो उसके अंदर सुधार करे गए उसके बारे में समिक्षा करने के लिए 1927 में सायमन कमिशन का क्या करा गया था गठन किया गया था इसके बाद अखिल भारतिये संग इस्थापित करने का प्रावदान किस अधिनियम में किया गया था अखिल भारतिये संग इस्थापित करने के लिए क्या किया गया भारत शासन अधिनियम 1935 भारत के समिधान में केंद्र और राज्यों के मद्धे किया गया शक्तियों का विभाजन भारत सरकार अधिनियम 1935 पर आधारेत है ठीक है यानि कि जो केंद्र और राज्यों के मद्धे जो शक्तियों का डिस्टिबिशन होता है जो बाटा गया है उनकी शक्तियों को यानि Central Law or State की उसे किसके तहत करा गया है भारत सरकार अधिनियम 1935 पर अब ये कोश्यन आपका बहुत बार आया है आप चाहें तो प्रीवियस येर पेपर की टेस्स सीरीज में देख लिजेगा एक निर्वाचिस अविदान सभादवा भारत की सम्विदान का निर्मान करने का प्रस्ताव किसके द्वारा दिया गया था ये दिया गया था कृप्स मिशन द्वारा भारतिय समविदान सभा का गठन किसके अंतरगत किया गया था कैबिनेट मिशन 1946 इश्वी के अंतरगत किया गया था ठीक है कैबिनेट मिशन द्वारा प्रस्तोत योजना के अनुसार संविधान सभा में प्रांतों से प्रतिनी धियों का निर्वाचन के सनुपात में था 10 लाग की जनसंक्या पर एक सदस्य है ठीक है देख लीजे कितने repeated question है आप पढ़ते जाएंगे आपको एहसास होगा कि बहुत important है भारतिय सभिधान का निर्माण करने वाली सभिधान सभा के सदस्यों का चुनाफ किसके द्वारा किया गया था विभिन प्रांतों की विधान सभाओं के द्वारा अंत्रिम सरकार देख लेते हैं इस पर कई questions आते हैं बहुत important हैं अंत्रिम सरकार 1946 ठीक है इसमें आपके सदस्य हैं और ये हैं धारत विभाग जोहालल नहरू राष्ट मंडल संबन तथा विदेशी मामले सरदार वलब भाई पटेल ग्रह सूचना एवं प्रसारण विभाग अगरिक आपूर्ती जग जीवन राम इनके पास श्रम विभाग सरदार बलदेव सिंग रक्षा विभाग लियाकत अलीख हां के पास था वित्व विभाग सी राजा गुपालचारी शिक्षा एवं कला विभाग ठीक है इसके बाद में हम नेक्स्ट देख लेते हैं अब देखिए भारत की सविदान सभा की पहली बैठक कब हुई थी ठीक है ठीक है ठीक है देख लेते हैं भारत की सविदान की सबसे पहली जो बैठक थी वो 9 दिसंबर 1946 को हुई थी ठीक है जूम कर देते हैं हम इसे भारतिय समिधान सभा का प्रथम प्रारूप ड्राफ्ट सर्वी एं राउ द्वारा तेयार किया गया था समिधान सभा का इस्ताई अध्यक्ष किसे चुना गया ठीक है परमानेंट शेयरमें डॉक्टर राजेंद प्रसाद जी को सविदान सभा में पंडित नहरू द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव कब प्रस्तुत किया गया यानि अबजेक्टिव रेजोलिशन ये करा गया 13 दिसमबर 1946 को 13 दिसम्बर 1940 को पंडित नहरू जी ने क्या करा था उद्धेशे प्रस्ताव को प्रस्तुत किया था नहरू द्वारा उद्धेशे प्रस्ताव सविदान सभा में कब स्विक्रत हुआ देखिए एक ये दो कोश्यन इस तरीके के आते हैं कई कोश्यन में ऐसा रहता है ये तो हुआ कब प्रस्तुत किया तो वो किया था 1946 में है और 13 दिसम्बर डेट है और ये डेट के साथ ही पूछे जाते हैं और एक था कि वो स्विक्रत कब हुआ था तो वो हुआ था ओविएसली पहले प्रस्तुत हुआ होगा तो 1946 ऐसे याद रख लीजेगा और बाद में क्या होगा वो लागू होगा या स्विक्रत होगा तो वो कब होगा 1946 है तो आगी क्या आएगा 1947 और 13 दिसम्बर है तो ध्यान रखिएगा जन्वरी में क्या हुआ था स्विक्रत हो गया था भारतिय सम्विधान के निर्माण काल में सम्विधान सभागे कुल कितने अधिवेशन हुए थे यानि जब निर्माण काल चल रहा था सम्विधान सभागे तो कुल कितने अधिवेशन हुए वो हुए थे 12 ठीक है भारतिय समविधान के निर्माण में समविधान सभाग को कितना समय लगा 2 वर्ष 11 मां 18 दिन ठीक है आप इसे जैसे चाहें वैसे याद रख लीजिए 2 वर्ष 11 मां 18 दिन कोई भी निमोनिक बना लीजिए कोई भी ऐसी चीज इससे जोड लीजे चाहे हैं आप ये मान लीजे कि आपकी एज इतनी है ठीक है कुछ भी ऐसा जिसमें की कुछ फणी सा हो उससे क्या होता है हमें चीज़ें लंबे समय तक याद रहती हैं वरना इतनी सारी चीज़ें याद रखना मुश्किल हो जाएगा आगे चलते हैं भारती समिदान सभा के समवेदानिक सलाकार कौन थे भारती समवेदानिक सभा के समवेदानिक सलाकारते वो थे सर बी एन राओ ठीक है भारत की समवेदान सभा के वर्तमान रूप में राष्ट्रिय ध्वज को कब अपनाया तो वो अपनाय गया था 22 जुला प्रतम बैठक की अध्यक्ष था किसने की थी वो करी थी डॉक्टर सजिदानन सिना ने और ये थे इसकी अस्थाई अध्यक्ष ठीक है और इस्थाई अध्यक्ष अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया तो इस तरीके से आप रिकॉल करते जाहिएगा ठीक है कौन थे थाई अध्यक्ष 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 ने कमेंट करके बतायोजागा भारत का सभी दान उपर मत देखिएगा ऐसी खुछिएगा भारत का सभी दान कब सुीकार किया गया वह किया गया था 26 नWhenbenma 0949 में बारते स७ीदान पूर्हा कब लागू हुँआ था ये हुआ था 26 जन्वरी 1950 को सम्विदान सभा यानी Constituent Assembly के बारे में पढ़ लेते हैं 9 December 1946 को सम्विदान सभा की प्रथम बैठक हुई थी ठीक है प्रथम बैठक सम्विदान सभा की कभी थी 9 December 1946 को जिसमें Dr. Sachidhanan Sina को अस्थाई अध्यक्ष तथा 11 December 1946 को Dr. Rajendra Prasad को इस्थाई अध्यक्ष चुना गया देखिए आगे आंसर आपका सभिदान निर्मान का प्रारम 13 December 1946 को पंडिक ज्वाला नहरू द्वारा प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव यानी Objective Resolution से हुआ जिसे 22 जन्वरी 1947 को सर्व सम्मती से ठीक है सर्व सम्मती से क्या कर लिया सुईकार कर लिया 26 November 1949 को भारतिय समिधान अंगी कर दिया अनि Adopt किया गया ठीक है अब क्या हुआ Adopt कप करा गया है समिधान को वो करा गया है ये Date भी Important आती है 26 November 1949 को जबकि 26 November 1950 को इसे पूंतह एक्जीक्यूट कर दिया नि लागू कर दिया ठीक है Adoption का पो रहा है समिधान का 1949 में 26 November को और 26 January को 1950 को इसे पूंतह लागू किया गया अब आप बताएंगे कि आके 26 January को ही क्यों किया गया ठीक है इसका जवाब मैं नहीं दूंगी भारत का समिधान मूलत है दो भाशाओं हिंद्वी और अंग्रेजी में लिखा गया था और सभी सोदस्यों ने इन दोनों प्रतियों पर क्या करे थे हस्ताक्षन करे थे ठीक है इसके अलावा नेक्स्ट देख लेते हैं जनगर मन को भारत की राश्ट्रगान के रूप में कब वो करा गया था तो ये करा गया था 24 जनवरी 1950 में भारत सरकार द्वारा अशोक इस्तंब को राश्ट्रिये चिन ठीक है के रूप में अंगी करत किया गया था तो ये कब अंगी करत किया गया था यह किया गया था 26 जनवरी 1950 को ठीक है यह 1950 है इसके बाद में देख लेते हैं सविदान सभा की सलाकार समिती एडवाइजरी कमेटी अध्यक्ष के अध्यक्ष सर्धार वल्लभाई पटेल थे ठीक है सलाकार समिती के अध्यक्ष कौन थे सर्धार वल्लभाई पटेल थे इसके बाद में देखें सभिदान सभा की जंडा समिती के अद्यक्ष ते ठीक है तो अब जंडा समिती के जो राजर्क प्रसाद जी तुक तो कि इसके बाद में आपकर नेक्स रहेंगे दिखें यहां पर प्रमुक वियां मेज और एव पुष्ड छेस कि पंडे जौलाल नहरू संगीय समिधान समिधी पंडे जौलाल नहरू प्रांतिय समिधान समिधी सर्दार वल्लभाई पटेल प्रारुग समिधी डॉक्टर भीमराव अमबिटकर मौलिक अधिकारों एवं अल्प संग्यकों सम्बंदी प्रामर्श समिधी सर्दार वल्लभाई पटेल थे इसके और प्रक्रिया नियम समिधी डॉक्टर राजेंदर प्रसाद राज्यों के लिए समिधी पंडे जौलाल नहरू संचालन समिधी डॉक्टर राजेंदर ठीक है तो ये थी समिती ये समिती के बार-बार आती है जैसे एक question आ जाएगा कि मौलिक अधिकार हो है वो अलप संख्यकों संबंदी प्रामर्श समिती के अध्यक्ष कौन थे तो उस समय आपको ये लगेगा कि ये question हमने पढ़ातो है वर्ट हमें याद नहीं है तो मैं आपको ये ही request करना चाहूँगी कि ये सब आपको किभल पढ़ना नहीं है आपको इसे रटना है याद करना है अगर आप इसे याद कर लेंगे तो ऐसी problem नहीं आएगी और यकीन मान कई सारे question प्रमुक समीतियां और उनके अध्यक्ष से आएं है ठीक है तो ऐसा होता ही रहेगा question इनी में से आएंगे कुछ change नहीं होने वाला समीदान सभा के कारें से संबंदे समीति के अध्यक्ष कौन थे वो थे जीवी मावलंकर ठीक है ये भी question आया हुआ है समीदान सभ सभाकी सभिदान सभाकी प्रारूप समीति में छे अन्य सदस्य एन गोपाल स्वामी आयंगर डॉक्टर के एम मुंशी बी एम मित्रा बाद में इनके स्थान पर एन माधवराव अल्लादी कृष्ण स्वामी आयर सायद मुहमत सादुल्ला तथा डॉक्टर पी खेतान बाद में इनके स्थान पर टीटी क्रश्णमाचारी थे तो इस तरीके से आप इसे भी पढ़ते जाहिएगा सभिदान सभान ने डॉक्टर बिया रंबेटकर की अध्यक्ष्टा में प्रारूप समीति का गठन कब किया तो यह किया था 29 अगस्ट 1947 को क्या किया गया प्रारूप सम गया डॉक्टर बियार अमबेटकर का समिधान सभा में निर्वाचन किस प्रेसिडेंसी से हुआ देखी कोश्चन फिर बता रही हूं सभी कोश्चन रिपीटिड है बहुत इंपोटेंट है दिहान से कर लीजेगा बंबई प्रेसिडेंसी 1947 से 1950 ठीक है पहले वो कहां से थे ये भी पूछा गया जा चुका है बंगाल प्रेसिडेंसी से 1946 से 1947 में बट फिर उन्हें कहां से लिया गया बंबई प्रेसिडेंसी ठीक है चलिए अब इसके बाद में हम देख लेते हैं आपके सम्विधान के विभिन प्रावधान व उनके स्त्रोथ ठीक है यानि कि जो सम्विधान के स्त्रोथ हैं हम उनको देख लेते हैं क्या चीज कहां से हमारे सम्विधान में ली गई भारतिय समिधान में मौलिक करतव्यों का विचार किस देश के समिधान से लिए गया है तो ये लिया गया है रूस के समिधान से इसके अलावा राज्य के नीती निदेशक तत्वों को कहां से लिया गया है तो देखे आर्लेंड से लिया गया है इसके अलावा भारती सम्मानता एवं बंदुत्तों का सिद्धानत यानि प्रिंसिपल ओफ लिबर्टी एड इक्विलिटी एड फैटर्निटी कहां से लिए गया है? फ्रैंस से लिए गया है नेक्स्ट है भारत में निया एक पुन्राव लोकन यानि जुडिशियल रिवियू की संकल्मना कहां से लिए गया है? तो ये लिए गया है सिद्धुराज्य अमेरिका से ठीक है? यूएसे से भारती सविदान विशेश सवादवारा निर्मित लिखित सविदान है इस द्रश्टी गोड से भारती सविदान अमेरिकी सविदान के समतुल्ले है ठीक है? भारती सविदान में समविदानिक संशोधन Constitutional Amendment कहां से लिए गया है? तो लिए गया है दक्षण अफ्रीका से और Emergency Provision यानि कि अपात कालीन उपबंद किस देश के मतलब समिदान से प्रेरित होकर के लिए गये तो लिए गये जर्मनी से ठीक है? Emergency Provision कहां से? जर्मनी से इसके अलावा शक्ती शाली केंद्र के साथ भारत की संगातमक वियस्ता यानि Federal System ये लिए गया है कनाड़ा से और इसके अलावा समवर्ती सूची Concurrent List किस देश से लिए गयी है? तो ये लिए गयी है Australia से भारतिय समविदान में निहेत विदी द्वारस्थापित प्रक्रिया Process Established by Law ये लिए गया है Japan से इसके अलावा भारतिय समविदान की प्रस्तावना में सामाजिक आर्थिक राजनी तीक नियाएक आधर्ष का प्रावधान किस देश के समविदान से प्रेरित है? तो ये है भारतिय समविदान में संसदिय विशेशादिकार ठीक है? पार्लियमेंटरी प्रिविलेज कहां से लिए गया है? किस देश के समविदान से प्रेरित होके लिए गया है? ये लिए गया है ब्रेटेन से ठीक है? पार्लियमेंटरी प्रिविलेज संसदिय विशेशादिकार ब बितेन से जबकि विदिधी द्वारा स्थापत प्रक्रिया जापान से ली गई है ऑर दोणों कोश्चिन अलग तरीके से आ सकते हैं कंफ्योज होने की जडूरत υबरत नहीं में भारत के सम्मिलित और मूल अतिकार, fundamental right सेयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है इसके अलावा हम देख लेते हैं यहां पे विभिन देशों के समिधान के लिए से लिए गए प्रावधान ठीक है अब यहां पे यह combine करके दिया गया देखें मैं दिखा देती हैं यह बहुत अच्छा है आपको ऐसे याद हो जा सर्वच नियाले एवं उच्छ नियाले के नया धीशों को पद से हटाए जाने की प्रक्रिया राष्टपती पर महा ब्योग जन हितियाचिका नियायत पुर्णाव लोकन प्रनाली उपराष्टपती का पद यतोचित विधी प्रक्रिया ठीक है यह सभी इसके अंदर कहां स लिए गए हैं संयुक्ति राज्य अमेरिका से लिए गए प्रावधान हैं इसके अलावा ब्रेटेन से जो लिए गए विधी शासन विधी का शाशन संसदिय शाशन प्रनाली एकल नागरिक्ता सिंगल से टिजनशेप यानी की दुई सदनीय व्योस्था इसके अलावा द्यक्ष पद की भूमी का संसदिय विशेश अदिकार इसके अलावा हम देखें दक्षिन अफ्रीका से क्या क्या लिया गया है तो वो है सविधान संशोधन की प्रक्रिया राज्य सभा के सदस्यों का निर्वाचन आगे चलते हैं कनाड़ा सशक्त केंद्र के साथ संगी व दिवस्था, शक्तियों का वित्रण तथा अफशिष्ट शक्तियों का केंद्र में निहित होना, केंद्रों द्वारा राज्यों में राजय पाल की नियुक्ती, उच्चत्म नयाल्या का प्रामर्शी नयाय निर्णयन और संग्यात्मक विशेश्टा हैं ये सारी जो लिए वो कनाड़ा से ली गई है ठीक है कई एक बार देखा गया है टिपिकल करने के लिए कनाड़ा के भी पोर्ष लिए जाते हैं ऑस्ट्रेलिया से देखे तो समवर्थी सूची व्यपार वानिजे एवं समागम की स्वतंत्रता समथी प्रावधान संसत के दोनों सदनों की संयुक बैठक प्रस्तावना की भाषा इसके लावा आयर्लेंड से लिए गया है वो है । राजी की नीती रिदेशक्ता तो राश्पती की निर्वाचन पदिती राज्य सब में सदस्यों का ना मंगकन फ्रांस से लिए गया है गरतंत्रात्मक व्योस्ता सुतंत्रता समानता इम ब पाद क्याल के समय मूल अधिकारों का स्थागन ठीक है अमर्जेंसी के समय में क्या होता है जो fundamental जो राइट होते हैं उनको क्या कर दिया जाता है इस्थागत कर दिया जाता है next है जापान, विदी द्वारा स्थापित प्रक्रिया यह कहां से लिगई, जापान से लिगई एक मात्र तो इस तरीके से आपके यहां पर जो भी स्त्रोत थे, जो भी यहां पर स्त्रोत थे वो सारे complete हो गए, इसके बाद हम next चलते हैं देखिए अब इसके उपर आपको कई बार कुश्चन देखने को मिले होंगे इस पर निमोनिक में एक छोटा वीडियो अलग से बना के डाल दूँगी लेकिन अब ही हमसे सीधे सीधे ही पड़ेंगे भारतिय सविधान के भाग ठीक है पार्ट्स ओव दा इंडियन कॉंस्टि संग और उसका राज्य छेत्र ये हैं एक से चार तक नागरिक्ता पांच से ग्यारे है मूल अधिकार बारे से पैतिस राज्य के नीती निदेशक तत्व 36 से 51 तक मूल करतव्य है 51 का ठीक है 51 ए अब ये जोड़ा गया है इसलिए इसमें 51 ए है संग ये है आपका 52 से 151 तक राज्य है 152 से 237 तक इसके बाद है आपका पहली अनुसूची के भाग खाके राजे सविदान साथमा संशोधन ठीक है क्या है ये 1956 और अनुसूची द्वारा निरस्त कर दिया गया ये 238 निरस्त ठीक इसके बाद देख लेते हैं हम केंद्र शासित प्रदेश 239 से 242 तक पंचायत ये आपका 243 से 243 रां तक नगरपालिकाएं मुनसिपलिटी ये आपका 243 ता से 243 या तक सरकारी समितियां कोपरेटिव सोसाइटी 243 से 243 या ना तक अनुसूची और जंजातिय चेत्र 244 से 244 का तक फिर संग और राज्यों के मद्धे संबंद 245 से 263 तक वित्थ सम्पत्ती सम्विदाएं और वाद ये हैं 264 से 300 ये तक इसके अलावा देखें हम भारत के राज्य चेत्र के भीतर विया पार वाड़ेजे एवं समागम तो 301 से 307 तक संग और राज्यों के आधीन जो सेवाएं हैं services under the union and the states 308 से 323 तक हैं अधीकरण यानि ट्राइब्यूनल्स 323 का से 323 खा तक पंद्रवे में देखें तो निर्वाचन elections यानि की 324 से 339 तक कुछ वर्गों के संबंद विशेश उपबंद अनुसूच जातियों अनुसूच जन जातियों पिछडे वर्गों आंगल भारतियों के संबंद में विशेश उपबंद यह आपका है 330 से 342 तक इसके बाद हम आके देख लेते हैं यहां आएगा राज्य भाशा ठीक है राज्य भाशा होगे आपका 343 से 351 तक इसके बाद emergency provision यानि आपात उपबंद 352 से 360 तक प्रकिर्ण यह आजेंगे 371 से 377 तक संविधान का संशोधन amendment of the constitution 368 अस्थाई संक्रमन कालीन और विशेश उपबंद 369 से 392 संशेप्त नाम प्रारम हिंदी में प्राधिकरत पाठ और निर्सन 393 से 395 तक ठीक है समिदान सभा के भाग ग्यारे को का अध्या एक संग और राज्य के मद्धिये विधाई संभंधों लेजिसलेटिव रिलेशन को दर्शाता है ठीक है भाग ग्यारे क्या करता है लेजिसलेटिव रिलेशन को दर्शाता है तो यह देखिए हमने कर लिया अभी तक अगला है भारतिय सभिधान में अनुसुचिया ठीक है भारतिय सभिधान में अनुसुचिया ठीक है इसके बाद में नेक्स्ट देख लेते हैं भारतिय संग में नए राज्य के गठन का प्रावदान किस अनुसुची में किया गया ठीक है नए राज्य के गठन जो करे जाते हैं वो प्रतम अनुसुची में ठीक है प्रतम अनुसुची राज्य के नाम तता उसके राज्य चेतर का विवरण प्रदान करती है तो जो भी नए राज्ये के गठन होते हैं वो किसमें होते हैं प्रतम अनुसुची में इसके अलावा अगला देख लेते हैं भारते सम्विदान नौवी अनुसुची देखिए नौवी अनुसूची प्रतम अनुसूची हो गया नौवी अनुसूची को कि सम्विदान सर्शोधन के माध्यम से जोड़ा गया तो ये जोड़ा गया था प्रतम सम्विदान सर्शोधन 1951 ठीक है तो ये जो नौवी अनुसूची नाइन्थ वाली जो है वो प्रथम सम्विधान संशोधन यानि First Constitutional Amendment Act में 1951 के तहट जुड़ा गया भारत के सम्विधान की किस अनुसूची में विभिन राज्यों में अनुसूचित छेतरों के प्रशासन और नियंतरण के लिए विशेश उपबंद हैं तो यह है पाँचवी ठीक है यानि भारत के जो सम्विधान की विभिन राज्यों में अनुसूचित यानि छेतरों के प्रशासन और नियंतरण के लिए जो बंद किये गए वो किसके तहत करें गया है पाँचवी अनुसूची के तहत किये गए है इसके बाद देख लेते हैं आप गोत्रू कर पाएंगे देख लेते हैं पहली अनुसूची से शुरू करते हैं यह है आपकी पहली अनुसूची राजे संग राजे छेतरों यानि यूनियन टेरिटरी के नाम एवम उनकी सीमाई ठीक है अनुचेद एक से चार तक एक तथा चार दूसरी जो अनुसे और उसमें राष्ट पती राजेपाल लोकसभा ठीक है विधान सब्सा अध्यक्ष अपाध्यक्ष राजे सब्सा राजय विधान परिशद्यों के सभापति अर और शावच्णा नियांले कि निय अदिश भार्त Karma nyear mantra माले खारिक्षक पताधिकारियों की वेतन भत्तों पेंशन आधी जुड़े प्रावध्णा देख लिए ठीगblem कर coalition वीतन भत्तों पेंशन्न 59, 65, 75, 97 और 125, 148, 154, 186 और 221 इससे जुड़े हुए अनुच्छे दें तीसरी अनुचुची संग राज्य मंत्री, संसद राज्य विदान मंदल के सदस्यों वच्चनावों के प्रत्याशी, नियाए धीश आधी द्वारा ली जाने वाली शपत ठीक है ये तो वेदान भत्तों से जुड़ा हुआ हो गया और ये शपत या प्रतिज्ञानों और फर्मिशन के रूप में दिये गए ये किस-किस अनुच्छेद में आ रहा है वो भी देख लेते हैं एक बारी अनुच्छेद पिशत्तर, चौरासी, निन्यानवी, 124, 6, 142, 174, 173, 188 और 219 ठीए तो सबसे पहला कौन सा हो गया था ये हो गया था राजे संग, राजे छेत्रों और उनके नाम और सीमा, ये हो गया आपका वेतन भत्तो पेंशन से रिलेटेड, ये हो गया आपका शपत से और अफर्मेशन से चोथी अनुसूची में है राज्यों और संग राज्य छेत्रों के लिए राज्य सभा में स्थानों का आबंटन ठीक है तो ये किया गया आपका किस आर्टिकल के तहट अनुच्छेत 4,1 और 82 पांचवी अनुसूची को देख लेते हैं अनुसूचे छेत्रों वजन जातियों के प्रशासन तथा नियंत्रन से जुड़े प्रावधान ठीक है तो पहला हो गया था आपका राज्य संग राज्य छेत्रों के नाम वह उनकी सीमा से जुड़ा हुआ वेतन भत्तों और पेंशन आदी से जुड़े हुए प्रावधान हो गया दूसरी में तीसरी कि में आपके शापत और प्रती यानुसूची में से रिलेट्रों गया चौत है अनुसूची देख लेते हैं, आपको ऐसे याद करना है, जब भी एक पड़ें तो आप पीछे के पूरे रिकॉल करिए, तो ऐसे याद हो जाता है, छटी अनुसूची, यह आपका है इसका निमानिक ATTM करके, ठीक है, तो यह हो जाएगा आपका असम मिघाले तिरपुरा मिजोरम, राज्य के जनजातिय चेत्र के प्रशासन से संबन देते हैं, ठीक है, छटी सूची इस से संबन देते हैं, सात्वी अनुसूची, सात्वी अनुसूची, सात्वी अनुसूची में क्या आएगा, संग सूची, एक मिनट, संग सूची, राजे सूची और समवर्ती सूची में शामिल विशेख ठीक है इसका आर्टिकल है 246 साथवी अनुसूची में आपकी कौनकों से आ गई यानि यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कौनकरेंट लिस्ट यह आ गई ठीक है अब देख लेते हैं शुरू से एक बारी फिर से रिकॉल कर लीजिए पहली में आपकी राज्य संग राज्य छेतरों के नाम सीमा फिर आ गया था आपका वेतन भत्तों और पेंशन से दूसरी अनुसूची तीसरी अनुसूची में शप आपका पाचवी अनुसूची हो गया था SCST के नियंत्रण से जुड़ा हुआ प्रशासनों नियंत्रण से जुड़ा हुआ SCST का छटी अनुसूची हमने अब यह भी बताया आपको AMTM करके हो गया ठीक है इन में जो जनजाती है छेतरों के प्रशासन से संबंदिद जो भी वस्ताय बंद है वो इसमें आ गई छटी अनुसूची में साथवी अनुसूची अभी हमने देखी थोड़ी दिर पहले यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट यानि संग सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची आठवी अनुसूची के अंदर है आपका बाइस भाशाएं, समिदा अद्वारा माननेता प्राप्त कितनी बाइस लेंग्विज, ठीक है, तो ये आठवी अनुसूची हो गई, ठीक, इसके बाद में हम चलते हैं, नौवी अनुसूची पे, इसमें भूमी सुधार, जमीदार, उन्मूलन से संबंदे तद दल बदल डिफेक्शन के आधार पर संसद और विदान सबा के सदस्यों की निरहरता से संबंदे ते, ठीक है, ये क्या है, ये डिफेक्शन वाली है, एंटी डिफेक्शन वाली दल बदल के आधार पर, ठीक है, दस भी अनुसूची है, ग्यार भी अनुसूची, पंचायतो वो इसमें निर्धारे थे बारवी में नगरपालिकाओं की शक्तियां वह उत्तरदायत निर्धारे थे देखिए पहले यहां तक थे फिर यह सब बढ़े हैं आठ थे पहले फिर बारे हो गए अब इसके अंदर हम देख लेते आड़ान क्या इन्फरमेशन है आठवी अनुसूची सिंधी भाषा 21 समिधान संशोधन अधिनियम 1967 द्वारा जोड़ी गई थी ठीक है तो यह हो गए फ्रेंड्स आप लोगों के पूरे समिधान के संचेप्त विवरन मैंने आपको रिपीट करकर के बता दिया कैसे आप याद कर सकते हैं औ आपको याद हो गए होंगे आप भी इसी तरीके से दुबारा पढ़ लीजेगा सरकारों द्वारा शुल्क एवं कर लगाने का अधिकार समिधान की किस अनुसूची में उलेखित है साथवी अनुसूची में सरकारों द्वारा जो शुलक है वो कर लगाने का जो दिकार है वो किसमे है साथवी अनुसूची में राज्य भूमी सुधार अधीनियम को सम्वेधानिक सुरक्षा प्रदान करने ही तो किस अनुसूची में समिलित किया गया तो वो 9 वी अनुसूची में क्योंकि राजेभुमी सुधार अधिनियम जो है वो 9th schedule के अंदर है ठीक है दसवी अनुसूची को 52 सम्विधान संशोदा अधिनियम 1985 द्वारा सम्विधान में जोडा गया था ठीक है दसवी अनुसूची को किसके तहट 52 सम्विधान Constitutional Amendment Act के द् सम्विधान संशोधन अधिनियम 2003 द्वारा इसमें संशोधन किया गया इसे दल बदल यानि एंटी डिफेक्शन लॉबी कहा जाता है अंग्री जी जो कि भारत में बोली जाने वाली एक प्रमुक भाषा है परन्तु इसे सम्विधान की आठवी अनुसूची में शामिल नह यह थे आपके जित्ते भी भारतिय सम्विधान की अनुसूची से रिलेटेट थे वो यहां मेजर पॉइंट्स आपको किलियर करा दिये गए हैं कोश्यन इसी के अकॉर्डिंग आगे पीछे करके पूछा जाता है नेक्स्ट देख लेते हैं भारतिय सम्विधान की भारतिय सम्विधान में किस प्रकार की शासन प्रणाली की वियस्था तो संसदात्मक ठीक है हमारी किस तरीके की शासन प्रणाली है संसदात्मक संसदात्मक शासन वियस्था में विदाईका का कारेपालिका पर नियंत्रन होता है ठीक है क्या होता है विदाईका का कारेपा अगर हम अंतर की बात करें तो इसका मुख्य बिंदू होगा निया एक समिश्चा तो समिख्षा जो करी जाती है वो इसमें दोनों के बीच एक अंतर बिंदू है भारत का सम्विधान परिसंगिये है यह किसे निर्धारित होता है यह केंद्र और राज्यों के मध्य शक्तियो के वित्रण से निर्धारित होता है भारत का समिधान परिसंगिये है किस से इस बात का पता लगेगा यह निर्धारण होगा तो केंद्रो राज्यों के मध्य शक्तियों के वित्रण से अभी देखिए भारत का समिधान के मूडले, कौन-कौन से सोतंतरता है, समानता है, बातरतो है, संपुबूता है, सामाजवादी है, पंतर नरपिक्ष है, लोक तांतरिक है, इसके अलावा हम देखें, नीती निदेशक तत्वों तथा मूल अधिकारों का समिधान की आत्मा, ठीक है, किसने कहा था, conscience of the constitution, यानि नीती निदेशक तत्वों तथा मूल अधिकारों को समिधान की आत्मा किसने कहा, तो यह कहा, ग्रेनविल ओस्टिन है किसने कहा ग्रेनविल ओस्टिन है मूल सविधान के कुल कितनी अनुछेद और कितनी अनुसूचिया थी मूल सविधान के यानि जिने पहले बढ़ाया नहीं गया तो वो शुरू वाले कितने थे वो थे 395 अनुछेद और 8 अनुसूचिया थी ठीक है जिसे बाद में अनुसुचियों को भढ़ा करके बारे कर दिया गया और इसी तरह से अनुचेद भी भड़े सरपथम कॉंग्रेस की केस अधिवेशन में जनगण मन गाया गया था तो यह गया था सबसे पहले जो गाया गया था कलकत्ता अधिवेशन 1911 में जनगण मन गाया ग इसे वकीलों का स्वार्ग Lawyer's Paradise कहा जाता है ठीक है अब यहां में एक केस के बारे में दिखा दिया हुआ है आप देख रहे होंगे नीचे एसार बोंबई बनाम भारत संगवाद 1994 में उच्चतम नियाले ने कहा भारतिय समिधान एक परी संगात्मक समिधान है ठीक है फेडरल कॉंस्टिजूशन है क्या कहा एसार बोंबई बनाम जो भारत संगवाद 1994 है उसमें कहा गया उच्चतम नियाले ने कहा है भारतिय समिधा एक परी संगात्मक समीधान है ठीक नेक्स्ट दिख लेते हैं भार्दे समीधान अधिक कठोर तथा अधिक लचीला मध्य एक अच्छा संतूलन ने स्थापित करता है ठीक है किसका कहना था ये इस स्टेट्मेंट को किसने दिया हुआ है तो ये स्टेट्मेंट दिया गया है आपको नहीं दिख रहा होगा तो मैं यहां लिख देती हूँ केसी वियर द्वारा ठीक है तो ये केसी वियर ने कहा था इसको यह है और यह ला है, ठीक है, केसी वियर ने इसे स्टेटमेंट को दिया है, नेक्स्ट है भारतिय सविधान के व्रद होने के क्या कारण है, संग तथर राज्यों का एकल सविधान, ठीक है, क्योंकि यह संग और राज्यों का एकल सविधान है, भारतिय सविधान कैसा है, तता भावनाओं के महत्व को कम करके आका है ये किस ने कहा था ये कहा था आईवर जैनिंग्स ठीक है ये कहा गया किस की द्वारा कहा गया ये आईवर जैनिंग्स की द्वारा कहा गया इसके अलावा अगर हम देखें तो भारत अर्द संखात्मक राज्य है ये किस ने कहा पा का प्रमुक्स्त रोथ कौन है तो भारत में राजनेतिक सत्ता का प्रमुक्स्त रोथ जंता है ठीक है कौन है जंता जंता है इसके अलावा गर हम देखें कोई भी संविधान कित्रा भी अच्छा क्यों नहों यदि उसे क्रियानवित करने वाले बुरे व्यक्ति हैं तो भीम्राव अम्बेट करके द्वारा सम्विधान को संघात मक्ता के तंग धाचे में नहीं ढाला गया है यह कहा किस ने कहा यह पूछा जाएगा तो यह है डॉक्टर भीम्राव अम्बेट करने इसके अलावा भारत की सोतंतरता के बाद भारतिये राष्टिये कॉंग्रेस के एक राजनेतिक दल के रूप में भंग कर दिया जाना चाहिए यह सुझा किस ने दिया था यानि कि जब भारत की सोतंतरता मिल जाए तो इसके बाद राष्टिये भारतिये राष्टिये कॉंग् इसके लावा देख लेते हैं अध्याक्षात्मक शासन प्रणाली में कार्य पालिका की समस्त शक्तियां किसमें नहित होती हैं तो ये राश्टपती में ठीक है अध्याक्षात्मक शासन प्रणाली में कार्य पालिका की सभी शक्तियां राश्टपती में नहित होती हैं मौलाना अबुलकलाम आजाद ने सविदान सभा में व्यसक मतादिकार एडल्ट फ्रेंचाईजी को पंद्रे वर्ष के लिए इस्थगित करने की बात कही थी भारत का राश्ट्रिय पशू कौन सा है भाग है भारत का राश्ट्रिय पुष्प कमल है भारत का राश्ट्रिय पक्षी मोर है भारत के राश्ट्रिय द्वाज इंडिया नैशनल फ्लैक के चक्र में कितनी तीलिया है या कितनी स्पोक्स है वो है 24 ठीक है यह देखिए भारतिय सविधान की विशिष्टाएं यहाँ पर जित्ते भी स्टेट्मेंट वगरत है वो सब हम लोगों देख लिए हैं इसके बाद में हम आगे चलते हैं यहाँ पर आएगा साथमी अनुसुची के प्रमुक विश्चे ठीक है साथमी अनुसुची के प्रमुक विश्चे अगर हम देख लें तो यहाँ पर है भारतिय सविधान के अंतरगत सिविल प्रक्रिया सहिंता किस सुची का विश्चे है यह समवर्थी सुची का है जनसंख्या नियंत्रण परिवार नियोजन अपराधिक मामले भारतिय सविधान की समवर्थी सुची में सम मिलेते हैं शिक्षा किस सुची का विश्चे है समवर्थी सुची का ठीक है समवर्थी सुची को कॉनकरेंट लिस्ट भी कहते हैं शिक्षा प्रारब में राज्य सूची का विश्य है था, इसे 42 में संशोधन 1936 के द्वारा समवर्थी सूची में इस्थानांत्रित किया गया था, ठीक है? भूमी सुधार किस सूची के अंतरगत शामिल है राज्य सूची के द्वारा? रेलवे प्लिस किस सूची का विश्य है, राज्य सूची का विश्य है, देखिए फिर यहां पर पूरे दिये हुए है, यह पूरी लिष्ट है, तीन सूची को संबंदित प्रमुक विश्य है, जो भी है वो सब यहां दिये गए हैं मेजर मेजर, ठीक है? तो मैं एक बार आप को जल्दी से रीट किरा देती हूं, यूनियन लिस्ट, एक मिनिट, यूनियन लिस्ट में देखें तो प्रतिरक्षा, विदेशी मामले, नागरिक्ता, संचार, डाकवतार, नगर निगम, वो निगम कर, और सेवा कर, ठीक है, युद्ध और शांती, सीमा शुल्क वो निर्या प्राइमार्ग, इसके अलावा हैं आपके विदेशी रिण, विदेशी वैपार, लोटरी, आएकर, क्रशी से भिन, जनगरना, डागघर, बचतवेंग, स्टॉक एक्सचेंज, ये सभी आपके किसमें आ रहे हैं, संग सूची में आएंगे, यूनियन लिस्ट में, ठीक है, राज्य सूची, स्टेट लिस्ट, लोक, विवस्था, पुलिस, कारगार, सौरी, जेल, भूमी, इस्थानिय सवशासन, प्रादेशिक, लोकसेवा, लोकस्वास्थे, बाजारेमा मेले, सट्टा, जुवा, क्रशी, भूमी, परसंपदा, शल्क, पशपालन, सिचाई, क्रश राग, मनुरंजन, भूराजस्वय लगान, विद्धुत, पर कर, और आपका पत कर, टोल्टेक्स, प्रतिवियक्ति कर, ठीक है, और विलासित्ता की वस्तुमों पर कर, ये सारे किसमें आ जाएंगे आपके, राज्य सूची में आएंगे, स्टेट लिस्ट में आएंगे, र राज्य सूची के अलाव आपकी फिर आ रही है, कॉन्करेंट लिस्ट यानी समवर्ती सूची, दंड विदी, प्रक्रिया विदी, आर्तिवा समाजिक फ्योजना है, शिक्षा, वन, विवा, विवाविच्चेद, ठीक है, कारखाने मजदूर संग, खाद प्रदार्त और अ आप जो होती है, वन्यजीव जन्तूं का संरक्षन, समाचार पत्र, पुस्टकें, मुद्नाले, और स्वच्चता और शिधाले, और ध्योगिक विवाद, उत्रादिकारी, विधी, वरती, चिकित्सवरतिया, कीमत नियंत्रण, और जनम मरण, पंजीकरण, ये सब आपका सम वरती सूची में आ जाएगा, तो ये तीनों लिष्ट में आपको बता दिया, आप दो से तीन वर इसे बार वर पढ़ेंगे, अपने आप आपको याद हो जाएगी, जरूरी है, एक से दो कोशन इससे आही जाते हैं, आर्थिक नियोजन, एकनॉमिक प्लानिंग किस सूची ठीक है, ये साथवी अनुसूची की सूची तीन समवर्ती सूची में सामिल है, ठीक है, विवा विच्छेद अभी हमने नीचे भी देखा था, गोद लेना, आधी समिधान की साथवी अनुसूची किस के अंतरकर सामिल की गई सूची थर्ड, ठीक है, समवर्ती सूची में, ठीक है अभी हम लोग ने देखा था संवर्थी में ही विवावा विवविच्छेत के बारे में दिया गया तो इस तरीके से आपको ज़्यादा अच्छे से याद हो जाएगा नेक्स्ट देख लेते हैं देखे अभी हाँ पर हम बात कर रहे हैं प्रियम्बिल से रिलेटेट जित्ते कोश्चन आएंगे बन सकते हैं वो सभी यहाँ दिख जाएंगे आपको उतेशिका प्रस्तावना हम भारत की लोग भारत को एक संपून प्रभुत्व संपन समाजवादी पंत निर्पक्ष लोकतांत्रिक गण राज्ये बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक आर्थिक और राजनितिक नियाए विचार अभिव्यक्ति विश्वास धर्म और उपासना की सोतंतरता प्रतिष्टों और अफसर की समता प्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट की एकता और अखंडता सुनशित करने वाली बंदुता बढ़ाने के लिए दरड़ संकल भोकर अपनी इस समिदान सवा में आज तारिक 26 नवंबर 1904 इश्वी मिती मार्ग शीर्ष शुकल सप्तमी समवत 2006 विक्रमी को एतत द्वारा इस समिदान को अंगीकरत अधिन्यमित और आत्म अरपित करते हैं ठीक है समिदान को अंगीकरत अधिन्यमित और आत्म अरपित करते हैं ये सेम टू सेम प्रियम्बल के ठीक है क सम्विधान सभा में वो देश्य प्रस्ताव कब प्रस्तुत किया गया तो ये 13 दिसंबर 1946 को प्रस्तुत किया गया सम्विधान का कौन सा भाग भारत को एक धर्म निर्पेक्ष राज्य की रूप में वर्णित करता है सम्विधान की प्रस्तावना ठीक है भारतिय सम्विदान की प्रस्तावना में भारत को एक सार्थ भौम समाजवादी धर्म निर्पेक्ष प्रजातांत्रिक गरतंत्र के रूप में घोशित किया गया है सर्वच नियाले द्वारा ऐसा किस विवाद में कहा गया है कि अनुच्छे 368 के अंतरगत सम्विदान के प्रस्तावना में भी संशोधन किया जा सकता है प्रन्तु यह मूर धाचे का उलंगन करने वाला नहीं होना चीए यह केश्वनंद भारतिवाद 1973 में कहा गया है ठीक है यानी सर्वच नियाले ने क्या कहा है वाद में अनुच्छे 368 के अंतरगत सम्विदान की प्रस्तावना में भी संशोधन किया जा सकता है लिएन मूर धाचा उसकी धाचे का उलंगन नहीं होना चीए संविदान संबन्दी वीचार अब जैसे संविदान का परिचय पत्र किस ने कहा है ऐसा कोश्चन पूछ लिए जाए तो आपके पास में आंसर N. A. पाल्की वाला हो जाएगा अनुच्छेद 32 सम्विधानिक उप्चारों का अतिकार को डॉक्टर भीमराम बेट करने सम्विधान का रिदे एवम आत्मा कहा है ठीक है भारत के एक गणतंत्र है भारत एक गणतंत्र है इसका क्या अर्थ है इसका अर्थ भारत में वंशानुगत शासन नहीं है जो पहले राजवंश में हुआ करता था कि वंश के ही हातों सत्तर हाईगी तो अब ऐसा नहीं है ठीक है अब एक केस देखिए आपने दो के बारे में सुन लिए तीसरा देख लीजे गोलक नात बनाम पंजाब राजे के मामले में नियायमूर्थी एम हिदायत उल्ला ने उद्देशिका को सम्विधान की मूल आत्मा कहा है ठीक है पंजाब राजे के मामले में हिदायत उल्ला ने उद्देशिका को ठीक है क्या कहा है ठीक है उद्देशिका को क्या कहा है समिधान की मूल आत्मा कहा है ठीक है अगर न्याय मूर्ती रायतुला के बारे में पूछे तो यह आ जाएगा भारत के संदर्ब में धर्म निर्पी शब्द का सही अर्थ तो देख ले थे हम भारत में राज्य का कोई एक सेकेंड आपको clear नहीं दिख रहा होगा तो dodge का में लें हो जाएगा कोई धर्म ठीक है तो ध्क बार्द में राज्य का कोई भी धर्म नहीं है को ऊडिशिका में सम्मिलित सांसिक्व आर्थिक ठीक है एवम राजनीतिक नियाय के तत्व किस से संबन देते हैं ठीक है तो यह जो समाजे कार्थिक एवम राजनीतिक नियाय के तत्व किस संबन देते हैं वो है 1917 की रूसी क्रांती से ठीक है 1917 की रूसी क्रांती से उच्चतम नियायले में किस वाद में यह धारना प्रस्तोते कि ओफ इंडिया में ठीक है एसार बहुमई बना में यूनियन ओफ इंडिया में वो देशी का क्या है समविधान का अभिनांगे ऐसा उष्टम नयायले ने कहा सभी व्यक्ति पून तहां और समान रूप से मानव यह सिद्धान जाना जाता है क्या सार भौमिक्ता ठीक है भारत म क्या है लौकई क्या है समविधान की पृस्तावना आरंश भौती हम भारत की लोग क्यों है इसा क्यों brasset यहां से है by the द्वारा भारती समिधान की उद्देशिका संशोधन किया गया था तो 42 में समिधान संशोधन के द्वारा ठीक है यानि कि जो संशोधन भारती समिधान की उद्देशिका में संशोधन किया गया वो कि से 42 में समिधान संशोधन के द्वारा किया गया भारती समिधान की विस्तावना में जिन आदर्शों की रोपरेखा दी गई, उनका विस्तार कहां से, तो यह है मूल अधिकारों, राजे की नीती निदेशक सिधानतों, मौलिक कर्तमों के अध्याये में, ठीके, राजे का सबसे महत्पूर्ण तत्व क्या है, तो वो है संप् पूता, समाजवादी, अकंड़ता, पंत निर्पेक्षता, शब्द सम्विधान की प्रस्थावना में, ठीके, संशोधन द्वारा समिलित किये गए थे, तो यह किये गए थे 42, आप देखे, सोचलिस, इंटिग्रिटी और सैक्यूलर, यह जो शब्द जो इसमें शामिल किय किये गए थे, वो 42, संशोधन की द्वारा शामिल किये गए थे, कई बार पूशा क्या कोशन है, उद्देशिगा को राजनितिक जन्म पत्री की संग्या किसने प्रदान की, तो इसमें अगर हम देखें, तो प्रियंबल को किसने प्रदान करी है, कि मुन्शी जी ने, ठीक ह यहां लिख देती हूं मैं, के एम मुन्शी जी ने, सॉरी, के एम मुन्शी, ठीक है, तो इह हो जाएगा, उतेशिगा को राजनितिक जन्म पत्री की संग्या किसने प्रदान की थी, के एम मुन्शी जी ने, प्रस्तावना समिधान का अंग नहीं है, ठीक है, प्रस्तावना जो है वो समिदान कांग नहीं है और चत्म नियाले में यह मत किस वाद में व्यक्त किया गया प्रस्तावना को समिदान कांग नहीं कहा गया यह था बेरुवाडी संग मामले में ठीक है इसके अलावा आप इसे देख सकते हैं समिदान निर्माणा महत्पुरु निवाने वाले कौन सदसे तो यह सर अलाधी कृष्णा स्वामिय यह कि अनुसार की प्रिस्तावना हमारे दीर कालिक सपनों का विचार है ठीक है तो यह हो जाएगा आपका यहां तक आपने उतेशी का पूरा देख लिया अब आपका आएगा संग एवम राज्य छेत्र ठीक है अब यहां पे हम संग एवम राज्य छेत्र के बारे में और पड़ेंगे और इसके साथ हमारे 10 पेजिस के कंप्लीट हो जाएंगे जबकि पॉलिटी में टोटल 41 पेजिस हैं ठीक है तो 10 पेजिस यहां खतम हो जाएंगे तो यह मान के चलिए तीन दिन में आपकी पॉलिटी यहां से पूरी हो जाएगी आगे देख लेते हैं संग एवम राज्य छेत्र अनुछेद एक भारत के राज्य छेत्र में निम्न छेत्र शामिल होंगे राज्यों के राज्य छेत्र जो अर्जित किये जाएं ठीक है तो यह आपके किसमें शामिल हो जाएंगे अनुछे देख में भारतिय संग के अंतरगत किस राज्य को सम्मिलत करने का अधिकार किसे प्राप्त है संसत को सविधान के प्रथम अनुछेत के अनुसार भारत होगा राज्यों का संग भारत में कितने राज्य एंवन संगिय प्रदेश है ठीक है तो यह 28 राज्य आठ संगिय प्रदेश इसमें राष्ट्री राज्य धानी छेत्र भी सम्मिलत है आप करेंट के बताईएगा लोग सवा में केंद्रशासित प्रदेशों के लिए अधिकतम कितनी सीटे आरक्षित है ठीक है तो यह हैं आपकी 20 दो प्रथक केंद्रशासित प्रदेशों के रूप में जम्मू कश्मीर का विभाजन कब किया गया 31 अक्टूबर 2019 को संग एवं इसके राज्य छेतरों से संबंदित अनुच्छेद संग के छेतर का नाम नए राज्यों के प्रवेश अथवा स्थापना का संसत का अधिकार नए राज्यों की स्थापना अथवा वर्तमान राज्य के छेतर पलसीमा अथवा नामों में परिवर्तन अनुच्छे 2 वा 3 के अंदरगत बनाएगे कानून जिनके द्वारा पहली तथा 4 अनुच्छी एवं पूरक, अनुशांगेक, एवं अनुवर्ती consequential मामलों में संशोधन किया जा सके तो यह संग है हो उसके राज्य चेत्रों के संबंदित अनुच्छेद है उसकी वारे में विश्यवस्तु मैंने आपको यहाँ पर पढ़ा दी अब यह देख लेते हैं एक शेत्रिय परिशद जो होती है ठीक है तो उसकी कुछ नाम होते हैं और इन से रिलेटेट कभी कभार कोश्चन आ जाता है तो हम इसे देख लेते हैं उत्रिय चेत्रिय जो परिशद है उसका मुख्याल है नई दिल्ली में उत्री चेत्रिय है ठीक है उत्री चेत्र का परिशद नई दिल्ली अब इसमें सम्मिलित कौन कौन से राज्य हमसंग छेत्र जब मुकश्मीर है लद्दाग आएगा हिमाचल प्रदेश हरियाना पंजाब राजस्तान दिल्ली चंडिगड ठीक है देख लीजिए पूरा देख रहा होगा आपको केंद्रिय छेत्रिय परिशद प्र पूर्वी में आएगा फिर पश्चिमी छेत्रिय देखते हैं तो मुंबई गुजरात माराष्ट गोवा दादरा नगरहवेली दमन दूइव ठीक है यह सब इसके अंदर आएगा पश्चिमी में और मुंबई इसका क्या है मुक्याले है दक्षण छेत्रिय परिशत का चिन नहीं में है इसमें कौन-कौन से राज्य आएंगे आंद्रप्रदेश, करनाटक, तमिलनाटु, केरल, पुटुचेरी, पुटुचेरी एंड तेलंगाना ठीक है तो यह सब आपके क्या हो गए छेत्रिय परिशत हो गए अब देख लेते हैं दिसंबर दिसंबर 1903 में फजल अध्यक्षता के द्वारा ठीक है इसमें अगर देखें आगे नए राज्य के गठन की ठीक है नए राज्य के गठन की शक्ति किसे प्रापते संसत को राज्य के पुनर गठन से संबंदित वर्जल अली आयोक का गठन किस वर्ष में किया गया 1953 में किया अभी बताया था भा इसका इयर भी देख लेना इयर पूचा जासता है कही बार राज्ये पुनरगठन आयो इस्टेट री और्गनाइजेशन कमीशन एक नवेंबर उने सचपन को कितने राज्ये तथा केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए थी तो यह बनाए गए थे चौदे राज्ये और छे स 1975 में ठीके जब भी हमारे यह केंद्र शासित प्रदेश की बात होगी तो आपके दिमाग में आजना चाहिए यह किस के द्वारा रूल हो रहा है यह किस के गंडुल में है राश्च्पती के द्वारा ठीके जुनागड रियासत को जन्मत संग्रे के आधार पर हैद्रबाद रियासत हुसेन ने कारवाई की द्वारा भारत में शामिल किया गया था जम्मू कश्मीर रियासत के शासक ने पाकिस्तानी सेना एवं कबाईलियों के कबाईलियों के आक्रमर से सुरक्षा सुनिशित करने हितू भारत के साथ विलय पत्र पर हस्ताक्षर करके कश्मीर को भ शेश राजियों को राजिय का दर्जा ठीक है तो यह देख लेते हैं यह राजिय हैं यह वर्ष हैं असम को 1979 में हिमाचल प्रदेश को 1971 में मेगाले को 1972 में राजिय का दर्जा और सिक्किम को 1975 से 76 में राजिय का दर्जा मिला और अर्णाशर प्रदेश को 1986 से 87 में नागलेंड 1979 में मनीपुर को 1972 और तिरपुरा को मिला था 1972 में और मीजोरम को 1986 से 87 में क्या करा गया राज्ये का दर्जा दिया गया ठीक है तो आज के लिए इतना ही मैं समझती हूँ कि आपके ये 10 pages आपको हिला के रख देंगे क्योंकि इसमें बहुत सारे ऐसे question है जो repeatedly आए हैं अगर आप मेरा यकिन नहीं मानते हैं तो आप इनको अच्छे से करने के बाद में क series है अगर आप serious candidate है ठीक है अगर आपके लिए ये matter नहीं करता है कि आप मेहंगी फीज दे करके कहीं पर पढ़ रहे हैं या किस resources से पढ़ रहे हैं अगर आपके लिए बिलकुल matter नहीं करता है तो अगर आप ego को एक तरफ रख देते हैं तो आप इस series से वाकरी में selection ले सकते है मेरा यकीन मानियगा इस book के साथ में आपको test series solve करनी है और current affair पढ़ने है बस इतना करने पर आपका जो भी exam आप दे रहे हैं वो clear हो जागा because quality, geography, history, economics ये सबी series हो science की series ये सबी इसके साथ चलेंगी और guys इतना ही नहीं आप जितनी जादा इसको repeatedly पढ़ेंगे मैं ये नही आप मुझसे पढ़िये मेरे वीडियो को देखिए अगर आप बुक लें सकते हैं तो बुक से पढ़िये आपके पास बुक है तो बहुत अच्छी बात है आप उसे पढ़िये ठीक है परपस आपका selection है ठीक है अब आपके हाथ में हैं अब आप seriously पढ़ाई करना चाते हैं या फिर आप multiple videos ढूंद करके अपना time waste करना चाते हैं मैं नहीं कहा रही हूँ कि आप मेरे videos देखते रहे हैं आपको जैसे भी अच्छा लगता है आप वैसे पढ़िये बट पढ़िये ठीक है तो ये resources इनफ resources है और ये बुक इनफ है आपके selection दिलाने के लिए मैंने खुद पढ़िया है मैंने देखा है इसके content को बहुत गौर से series से match करा है previous year जो पुराने सालों के जो previous वाले questions है आप उससे देखिए किते सारे questions है जो इससे आए हैं ठीक है तो आप यकिन मानिएगा बहुत अच्छी किताब है आप इससे जो पढ़ रहे हैं ये question अलड़ी बहुत बार आचुके हैं एक बार नहीं कई बार आए हैं जब से exam हो रहे हैं तब से repeat हो रहे हैं ठीक है तो ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी है बागी आपको अगर हमारे वीडियो अच्छी है तो like, subscribe, share जरूर करिएगा आपका subscribe, like, share हमें motivate करता है और friends हमें इससे ज़्यादा कोई फाइदा अभी इससे नहीं है ठीक है तो ये बस आप लोगों की help के लिए है ठीक है knowledge सब तक पहुँचे काफी लोग ऐसे हैं जो लोग नहीं पड़पाते हैं प्लीज वीडियो को share करा कर ये आपका एक message किसी की life बदर सकता है तो आप इस तरीके से life में कुछ झाल